Hello students, welcome to my YouTube channel GEOGRAPHY GURU. आज हम लेकर के आए हैं Class 9 Science Vigyan की वर्कशीट नंबर 37 यानी कि 37 के सॉल्यूशन को। जैसा कि आप सभी को पता है, हम Science में केवल सॉल्यूशन लेकर के आते हैं, तो ये जो हमारा वीडियो रहेगा वो दो मिनट का रहेगा, बहुत छोटा सा वीडियो रहेगा जिसमें हम केवल सॉल्यूशन की बात करेंगे। आज की वर्कशीट है काफ़ी आसान है, जिसमें गति जो अभी तक हम चैप्टर पिछली कुछ वर्कशीट से करते आ रहे हैं उसको हम रिवाइज करेंगे। चलिए हम शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट संख्या 37 यानी कि 37 है। हमारा सब्जेक्ट है वो Science Vigyan है और आज की डेट है 28 September 2020। इसमें हम जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं वो है रिलेटेड गति से। तो चलिए हम क्वेश्चन आंसर की तरफ मूव करते हैं। सीधा सीधा हम क्वेश्चन आंसर है वो सॉल्व करेंगे। तो आज की वर्कशीट में हमें चार आसान से क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला जो क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि दूरी और विस्थापन में एक अंतर बताना है। तो दूरी क्या होती है और विस्थापन क्या होता है, ये हम सिर्फ डेफिनेशन दे देंगे तो हमारा अंतर हो जाएगा। दूरी तय किए गए पथ या रास्ते की वास्तविक लंबाई होती है, यानी कि यहाँ से आप पाँच किलोमीटर गए या वापस आए तो दस किलोमीटर हो गए, वो दूरी है। जबकि विस्थापन प्रारंभिक और अंतिम बिंदु के बीच का सबसे छोटा पथ होता है, यानी कि आप स्कूल से घर तक गए और उसके बाद वापस स्कूल आ गए, लंच ब्रेक के दौरान जाकर के आए, तो आपका विस्थापन जीरो हो गया। ओके, गति के तीनों समीकरण लिखिए। वैसे तो हम पिछली कुछ वर्कशीट से लगातार तीनों समीकरण है वो पढ़ते आ रहे हैं। ये आपकी वर्कशीट में एक बार फिर से दिए गए रिवीजन के लिए। तो ये गति के तीनों समीकरण है यहाँ पर दिए गए। पहला जो समीकरण है v equal u plus A T और सेकंड है s equal U T plus one by two A T square और थर्ड समीकरण है two A S equal V square minus U square. यहाँ पे यू है वो प्रारंभिक वेग है, वी है वो अंतिम वेग है और ए त्वरण है, जबकि टी समय दिया गया। तो आपको अभी तक अच्छे से ये लर्न हो गए होंगे। तो आपको जब भी लिखना है तो ये पूरा का पूरा लिखना है, यानी कि ये यू, वी, ए और ए तथा टी किसके लिए स्टैंड करते हैं। तीसरा जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि एक समान वृत्तीय गति के तीन उदाहरण दीजिए। तो हमें वृत्त में यानी कि चारों तरफ कोई वस्तु गति करिए तो उसके तीन उदाहरण देने। तो जैसे पहला उदाहरण है कि यदि एक पत्थर को हम धागे से बांधकर एक ही स्थान पर खड़े होकर के ऐसे घुमाएँ तो वो क्या है, पहला उदाहरण है, ये एक समान वृत्तीय गति का उदाहरण होगा। दूसरा, वृत्तीय पथ पर यानी कि गोल जो पथ है, ट्रैक है, उस पर दौड़ता जो धावक है वो भी इसी का उदाहरण है। तीसरा, जैसे कोल्हू का बैल है तो केलू, कोल्हू का जो बैल घूमता है वो भी चारों तरफ एक वृत्तीय पथ पर घूमता है। इसके साथ साथ जैसे अगर हम बात करें आकाशीय पिंडों की बात करें, जैसे चंद्रमा की बात करें, तो इनका पथ भी लगभग वृत्तीय होता है। या फिर हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट की बात करते हैं, उपग्रह की बात करते हैं, कृत्रिम उपग्रह, तो वो भी उदाहरण दे सकते हैं। उसके बाद चौथा हमारा क्वेश्चन दिया गया कि यदि एक एथलीट 100 मीटर की त्रिज्या वाले एक ट्रैक का एक चक्कर एक मिनट में लगाता है, तो उसकी चाल बतानी है हमें। तो दिया क्या गया हमें, आर यानी त्रिज्या दी गई 100 मीटर है, टी दिया गया जो कि टाइम है एक मिनट दिया गया है, इसको हमने 60 सेकंड में कर लिया। और हमें वेग का पता लगाना है, हमें पता लगाना है चाल का। तो v इक्वल हम फॉर्मूला यूज करेंगे two pi r by T divided by T, ये हमारा फॉर्मूला रहेगा। हम इसमें पाई की जो वैल्यू होती है बाईस बटे सात होती है ना, वो हम रखेंगे और टाइम हमें दिया गया जिससे भाग देना हमें 60। तो हम जब इनको कैलकुलेट करेंगे फर्दर तो हमें आंसर मिलेगा 1.66 मीटर पर सेकेंड। तो ये थी हमारी आज की आसान सी छोटी सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हुए। इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.